Bharat जो है वो अमेरिका के साथ अपने रिलेशनशिप को फॉर ग्रांटेड ना ले। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। और
मोदी साहब जब से रशिया गए हैं, यहाँ पे वाशिंगटन डीसी के अंदर हलचल मची है।
अमेरिका को शिकायत है इंडिया से कि इंडिया अमेरिका की फ्रेंडशिप को फॉर ग्रांटेड ले रहा है।
असल में तो जो प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो ट्रिप था रशिया के अंदर, उस पे बहुत ज़्यादा फील किया गया है अमेरिका के अंदर कि हम तो नरेंद्र मोदी को जो है वो हीरे जवाहरात और पता नहीं क्या क्या देने को तैयार बैठे हैं।
और तकरीबन आप समझे उन्होंने तकरीबन 70 बिलियन डॉलर का क्रूड ऑयल 2 साल में रशिया से इंपोर्ट किया।
फिर उन्होंने वार्न किया है कि हमारे रिलेशनशिप को ग्रांटेड ना लिया जाए, इसको आसान ना समझो, इतना हम इतने भी नहीं है लाचार।
तो देखिए कि अब इंडिया इतना बड़ा कंट्री बन चुका है कि अमेरिका की दोस्ती को वो फॉर ग्रांटेड ले रहा है और अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर ये कह रही है कि आप ऐसा ना करें।
सिर्फ रशिया के तेल के ऊपर इंडिया ने पिछले सवा साल 1.5 साल के अंदर को 150 175 बिलियन डॉलर कमा लिया और इसका कुछ भी नहीं को कर सका, बातें करते रहे।
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का दौरा हुआ रशिया में और बिल्कुल कामयाब दौरा हुआ, वो वापस इंडिया आ गए। लेकिन अब धीरे धीरे अमेरिका की तरफ से रिएक्शन आना शुरू हुए हैं। अमेरिका के जो राजदूत है भारत के अंदर एरिक गारसेटी, उन्होंने कुछ बयान दिए हैं और उन्होंने ना दबे शब्दों में आप कह सकते हो कि इंडिया को धमकी भी लगाई है कि यूएस के साथ जो रिश्ते हैं उनको हल्के में ना ले, और भी कई सारी बातें उन्होंने की हैं। तो ये जो न्यूज़ है पूरे वर्ल्ड के अंदर फैल चुकी है। अब इसी के ऊपर पाकिस्तान का मीडिया का जो रिएक्शन आ रहा है ना, वो आप देखिए। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, भारत के अंदर अमेरिका के जो सफ़ीर हैं, बड़े पॉपुलर सफ़ीर हैं एरिक ग्रेसिटी, जिन्होंने कल एक स्टेटमेंट जारी की है कि भारत जो है वो अमेरिका के साथ अपने रिलेशनशिप को फॉर ग्रांटेड ना ले। बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। और उन्होंने ये भी कहा कि जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की भारत बात करता है, उन्होंने कहा in the era of conflict ऐसी कोई चीज नहीं होती स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की। असल में तो जो प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो ट्रिप था रशिया के अंदर, उस पे बहुत ज्यादा फील किया गया है अमेरिका के अंदर कि हम तो नरेंद्र मोदी को जो है वो हीरे जवाहरात और पता नहीं क्या क्या देने को तैयार बैठे हैं। हीरे जवाहरात का मतलब है टैंक देना चाहते हैं, जहाज देना चाहते हैं, F-35 देना चाहते हैं। हम तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और हर चीज क्रिटिकल इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज क्या क्या नहीं हम नरेंद्र मोदी को देना चाहते, और नरेंद्र मोदी जो है वो जाके पुतिन से जफ्फी डाल रहे हैं, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? तो वो जी हम स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जी, वो हमने तेल ले लिया जी, वो हमने, अब ये चीजें जो हैं अमेरिका पहले तो सुनता रहा है, लेकिन ये जो जफ्फी डली है वहां पे और जफ्फियां डली हैं मोदी साहब और पुतिन के बीच में, जारी बात है they have not been well received in Washington and many other places. लेकिन America is too late, याद रखें। मेरा इसमें वर्जन ये है कि इंडिया अमेरिका की अब नहीं सुनने वाला। मैंने अगले दिन भी आपको एक चीज कही थी कि इंडिया के पास इतनी चॉइसेस हैं कि अगर अमेरिका ताल्लुकात को डाउनग्रेड भी करे, ना भी आगे लेके चले। मिसाल के तौर पर इस वक्त इंडिया की स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी क्या कहती है? इंडिया की स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी ये कह रही है कि अमेरिका ये तो कह रहे हैं हम आपको मिलिट्री जो है वो फैसिलिटीज, मिलिट्री हार्डवेयर ट्रांसफर करेंगे, लेकिन ट्रांसफर करते नहीं। It is taking them a lot of time, उनको बहुत ज्यादा वक्त लग रहा है। अब मिसाल के तौर पे एरिक ग्रेसेटी ने क्या बात की, उन्होंने कहा जी आप जब किसी पार्टी में जाते हैं तो you can not say I am everybody's friend. अच्छा, ये जो चीज है वो कहते हैं नहीं रशिया के खिलाफ आप पोजीशन लें। इंडिया कभी भी रशिया के खिलाफ पोजीशन नहीं लेगा, लेकिन जाहिर बात है अमेरिकन एम्बेसडर ने इंडिया के अंदर ये बात की है तो पीछे उन्होंने स्टेट डिपार्टमेंट से पूछा होगा, स्टेट डिपार्टमेंट ने खुद ये इनको कहा होगा कि भाईजान थोड़ा जा माहौल नु चुको थे, ठीक है। It means कि लोएस्ट लेवल पे देखें, America secretary of state level पे बात नहीं करेगा, जो अमेरिका का जो वहां पे स्पोक्स पर्सन है स्टेट डिपार्टमेंट का वो बात नहीं करेगा, वो ये बात नहीं करेंगे, ठीक है जी। और ये बात वो एम्बेसडर से ही करवा सकते थे। अब फॉर एग्जांपल वो कह रहे हैं कि जी इस रिलेशनशिप को फॉर ग्रांटेड ले रहा है, ये बात मुझे समझ है कि इंडिया वाकई फॉर ग्रांटेड ले रहा होगा, ठीक है इन्होंने की हमारे, क्योंकि दुनिया के अंदर इस बात की समझ आ गई है कि इंडिया समझता है कि अमेरिका तो हमारे पाँव में आके गिर गया, इसका तो चाइना का मुकाबला करना ही करना है। ये जो चीजें हैं ना, ये बेसिकली प्रॉब्लम है। सो वॉर के अंदर वो कहते हैं, वॉर के अंदर आप ये नहीं कह सकते जिसमें आपके जी आप स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है।
अब इंडिया इतना बड़ा कंट्री बन चुका है कि अमेरिका की दोस्ती को वो फॉर ग्रांटेड ले रहा है और अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर ये कह रही है कि आप ऐसा ना करें, हमारी फ्रेंडशिप को आप फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते। इस बड़ी डेवलपमेंट को हम जब देख रहे हैं तो ये नरेंद्र मोदी साहब के रशिया विजिट के बाद सामने आई है। इस तरह की चीज़ें चलती रही रशिया विजिट के दौरान भी, लेकिन अब जो अमेरिका के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं जेक सलिवान, उन्होंने बातचीत की है, उनकी टॉक हुई है, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन इंडिया के NSA Ajit Doval से। और उस बातचीत में वैसे तो ये बताया जा रहा है कि जो बायलैटरल टॉक्स हैं उसमें दोनों कंट्रीज़ के बीच जितने भी इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं, जो आगे एंगेजमेंट्स हैं क्वाड की आ रही हैं, उसके हवाले से भी बातचीत हुई। लेकिन उसमें भी एक ऐसे टाइम में जेक सलिवान की बात होना अजीत डोवल से कि जिस वक्त ये सवाल अमेरिका की तरफ से बार बार किया जा रहा है कि इंडिया का रशिया के साथ जो है बहुत गहरा ताल्लुक और जो एक विज़िट हुआ है उसके बाद कि हमसे दोस्ती जो है वो सही नहीं निभाई जा रही।
कि अमेरिकन ने थोड़े से मसल फ्लेक्स किए भारत के हवाले से।
सबसे पहला लेक्चर एरिक गारसिटी, जो कि अमेरिका के एम्बेसडर हैं भारत के अंदर, उन्होंने लेक्चर दे डाला और बिलखसूस उन्होंने जो दो चार लफ्ज इस्तेमाल किए, मैं हैरान था कि इतना इस तरह के लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किए। अब उन्होंने कहा क्या है? उन्होंने कहा है कि ये स्ट्रेटेजिक इंडिपेंडेंट स्ट्रेटेजिक not autonomy जो है वो उसको किस तरह आप करेंगे जब आप जाके रशिया बैठ गए हैं। दूसरा लेक्चर, दूसरी दफा उन्होंने कहा कि आपके हमारे रिलेशनशिप है लेकिन रिलेशन इतने डीप नहीं है। फिर उन्होंने वार्न किया है कि हमारे रिलेशनशिप को ग्रांटेड ना लिया जाए, इसको आसान ना समझो, इतना हम इतने भी नहीं है लाचार। लेकिन मेरा ये मशवरा ये था एरिक गारसिटी से, लेक्चर देने की बजाय प्रैक्टिकली कुछ करके दिखाओ दुनिया। अगर दुनिया में अपनी धाक तुमने मनवानी है, दुनिया के साथ रिलेशनशिप रखने हैं, दुनिया को अपनी अकड़ दिखानी है, तो वो कहते हैं कि your action speaks. Baba Biden है ना, हमारा कमांडर इन चीफ है, मैं उस पर भी आना चाहूंगा, बल्कि मैं कहूंगा कि आज भारत क्यों यहां से परेशान है अमेरिका से, मैं उस पर भी आना।
बिल्कुल।
दूसरा जैक सुलिवन, दूसरा इस पे जो किया मैथ्यू मिलर साहब हैं स्टेट डिपार्टमेंट के, जो अक्सर अपनी प्रेजेंटेशन देते हैं, उन्होंने भी कह दिया जी हमने प्राइवेटली अपने एतराज जो है वो भारत को बता दिए हैं प्राइवेट कि we are concern.
हुँ।
हालांकि कोई उसका फर्क नहीं पड़ता, माइक मिलर साहब रोजाना आके इधर उधर की बातें करके चले जाते हैं, कोई उनको तवज्जो नहीं देता। तीसरा जो है जैक सुलिवन, जो कि NSA national security adviser है, उन भाईजान ने भी कह दिया, उन्होंने तो खासकर इंडिया का नाम लिया, उन्होंने कहा जी हम हर मुल्क जो रशिया से डील कर रहा है, बिलखसूस इंडिया, हम उनको कहेंगे कि तुम जो रशिया पे बेट लगा रहे हो ये अच्छी बेट नहीं है।
I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और अलग अलग वीडियो क्लिप में आपने Pakistani media का रिएक्शन यहाँ पर देखा है, जो ये बता रहे हैं, जिस न्यूज़ को वो कवर कर रहे हैं। अमेरिका के राजदूत है एरिक गारसेटी इंडिया के अंदर, उन्होंने कई सारी बातें की, कई सारी स्टेटमेंट निकल कर आई हैं, जहाँ पर उन्होंने कुछ अच्छी बातें की तो कुछ दबे शब्दों में उन्होंने भारत को जो है ना एक तरीके से धमकियाँ भी लगाई हैं कि आप यूएस के साथ जो आपके रिश्ते हैं उनको आप हल्के में ना लें। और भी उन्होंने रशिया के हवाले से बात की है कि आपके पास जो हथियार हैं रशिया से उनको आप छोड़ दीजिए, अमेरिका से लीजिए हथियार, तो आपको जो है ना कभी जंग का कोई ऐसा दिन आता है तो फिर आपको स्पेयर पार्ट की ज़रूरत पड़ेगी तो अमेरिका तैयार रहेगा। और भी कई सारी बातें उन्होंने जो है ना इस टॉपिक को लेकर की हैं। तो इसके ऊपर आपने Pakistani media का ये जो रिएक्शन था वो आपने देखा है। I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे हम अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।